हमारे बीच आ रहे हैं doctor Amit Maheshwari. Hello friends, आज का ये video उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो किसी company के marketing executive या marketing मैनेजर हैं, या वो कंपनीज जो अपनी company में बहुत सारे marketing executive अपॉइंट करते हैं ताकि उनकी company की सेल्स और marketing बहुत तेजी से ग्रो हो सके। अगर आप एज अ marketing executive बहुत अधिक सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपको इन सात पैरामीटर्स पर बहुत अधिक ध्यान देना होगा। सबसे पहला पैरामीटर है pre sales check. जिस प्रोडक्ट की marketing करने के लिए आप बाजार में उतर रहे हैं उसको बेचने से पहले उसकी पूरी तैयारी आपको करनी होगी। आपके पास कितने products हैं, उसमें कितने वेरिएंट्स हैं, उसके क्या वेट है, क्या quantity है, क्या पैकेज है, क्या price है और क्या-क्या आपके प्रोडक्ट के फीचर्स हैं, इस सभी की जानकारी विस्तृत रूप में आपके पास होनी चाहिए, तभी आप उस प्रोडक्ट को marketing करने के लिए बाजार में उतरें। And the second parameter that is greet and respect your client और कस्टमर। जब आप marketing executive के रूप में किसी भी पर्सन से मिलने जाएं तो उसको सम्मान के साथ, आदर के साथ उससे मिलें और अपने ग्राहक की हमेशा रिस्पेक्ट करें। जितना ज़्यादा वैल्यू आप सामने वाले व्यक्ति को देंगे उतना बेहतरीन रिजल्ट आपको प्राप्त होगा। इसीलिए रिस्पेक्ट के साथ, आदर के साथ, मान के साथ, सम्मान के साथ अपने क्लाइंट के साथ अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को एक्सप्लेन करें। And the next most important thing is growth mapping and stock check. आप जिस company के प्रोडक्ट को लेकर marketing के लिए बाजार में उतरे हैं, आपको देखना होगा उसकी ग्रोथ MAPPING क्या है, मतलब पिछले कुछ महीनों की अपेक्षा कितनी सेल्स बढ़ गई, अगर सेल्स घट रही है तो उसका कारण क्या है, आपके क्लाइंट के क्या-क्या क्वेश्चंस हैं, क्या-क्या क्वेरीज हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, उन सभी का सॉल्यूशन करने की जिम्मेदारी आपकी बनती है। चाहे उस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए आपके पास राइट हो या ना हो, लेकिन उस मैसेज को आगे company तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी बनती है। फॉर एग्जाम्पल, आपका बायर आपसे किस तरह का प्रश्न करता है जिसको सॉल्व करने की अथॉरिटी आपके पास नहीं है, लेकिन यदि आप ये बात उससे कहते हैं कि आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की अथॉरिटी मेरे पास नहीं है, तो आपकी पावर और आपकी सेल्स पर इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। इसीलिए आपको ऐसा रिप्रेजेंट करना होगा कि आप अपनी समस्या मुझे बताएं और इस समस्या को मैं अपने से सीनियर के सामने ज़रूर रखूंगा और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जिम्मेदारी मेरी बनती है और आने वाले टाइम पर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। एंड STOCK CHECK, आपको यह भी देखना होगा जिस शॉप को, जिस शोरूम को, जिस क्लाइंट को आप जो प्रोडक्ट देने जा रहे हैं उसके पास उतने स्टॉक की कितनी quantity है। अगर जो जो स्टॉक शॉर्टेज में है उसको फुलफिल करना, नया प्रोडक्ट कोई आया है उससे रिलेटेड स्टॉक मेंटेन कराना और रेगुलर कंज्यूमर की जो डिमांड होती है उन सभी प्रोडक्ट को उसके पास अवेलेबल कराना और उसको ये बताना कि जब आप company के अपकमिंग प्रोडक्ट रखेंगे तभी आपको नया क्लाइंटेज मिलेगा, तभी आपको नई सेल जनरेट होगी और तभी आपका Business ग्रो करेगा। And the next and most important thing that is your presentation skills. आप किस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिस company के प्रोडक्ट को आप सेल करने जा रहे हैं, आप marketing करने जा रहे हैं, वहां पर आपकी प्रेजेंटेशन स्किल बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। और इस प्रेजेंटेशन स्किल में सबसे पहली चीज है your grooming, मतलब आप अपने आप को किस वेशभूषा में किस तरीके से डेवलप करते हैं, क्या आप रेगुलर शेव करते हैं या नहीं, आपका हेयर स्टाइल कैसा है, आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, आपका शू वेयरिंग स्टाइल कैसा है, आपके कपड़ों का कॉम्बिनेशन कैसा है, क्या आप एक genuine and authentic marketing executive के लुक में हैं या नहीं। Next, your confidence. Friends, जब आपकी ग्रूमिंग बहुत अच्छे तरीके से होती है तो आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस भी बहुत हाई होता है। फॉर एग्जाम्पल, जिस दिन आपने बहुत अच्छे से ड्रेसअप किया होता है उस दिन अगर आपको आपका फ्रेंड बोले कि चल यार पार्टी में चलते हैं, तो आप बिल्कुल भी सोचेंगे नहीं, तुरंत उसके साथ चल देंगे। लेकिन जिस दिन आपकी ग्रूमिंग बहुत अच्छी नहीं होती, आपको कोई कहता है कि चलिए शाम को एक पार्टी है उसमें चलते हैं, तो आप उसको डिनाई कर देते हैं कि नहीं नहीं यार आज मेरी पर्सनैलिटी उतनी इंप्रेसिव नहीं है जितनी इंप्रेसिव होनी चाहिए। इसका मतलब आपकी ग्रूमिंग का, आपके ड्रेसअप स्टाइल का आपके marketing पर बहुत अधिक गहरा प्रभाव पड़ता है। और जब आपकी ग्रूमिंग बहुत अच्छी होती है तो आपका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस भी हाई होता है और आसानी से आप अपनी company को बेहतरीन तरीके से रिप्रेजेंट कर पाते हैं। And the next, your first twenty second to impress your client. आप अपने क्लाइंट को पहले 20 सेकंड में किस तरह से ग्रीट करते हैं उसी पर आपकी पूरी Business की प्रेजेंटेशन निर्भर करती है। इसीलिए आपकी प्रेजेंटेशन में आपके पहले 20 सेकंड बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। सामने वाले व्यक्ति को यदि आप उसके नाम से सम्मान के साथ बुलाते हैं, नमस्कार के साथ बुलाते हैं, good morning, good evening, good afternoon के साथ बात करते हैं, तो वो व्यक्ति आपको बहुत अधिक इंपॉर्टेंस देता है। इसीलिए ज़रूरी है कि आपकी प्रेजेंटेशन में फर्स्ट 20 सेकेंड ग्रीट के होने चाहिए। And the next, your way of presentation and explanation. जब आप किसी के सामने रिप्रेजेंट करें तो आपको आपके प्रोडक्ट, आपके सर्विसेज की सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और with thanks and with regard आपको उस प्रोडक्ट को प्रेजेंट करना है, एक्सप्लेन करना है। और एक्सप्लेनेशन बेहतर आप तभी दे पाएंगे जब आपने फर्स्ट एलिमेंट पर बहुत अधिक ध्यान दिया होगा, और वो है आपके प्रोडक्ट के फीचर, आपके प्रोडक्ट के price, उनकी quantity, उनकी value. And the next, determine your order. आप जब अपने क्लाइंट से मिलें तो आपको डिटरमाइन करना होगा कि कौन-कौन से ऑर्डर आपको पिक करने हैं, कौन-कौन से ऑर्डर के लिए आपको उसे कन्विंस करना है और कौन-कौन से अपकमिंग प्रोडक्ट जो आपके इंडस्ट्री में आए हैं उसको इंट्रोड्यूस करके उसकी सेल को बढ़ाना है। And the next, merchandising. Friends, as you know, Product rarely sells themselves. Product अपने आप को बड़ी मुश्किल से बेच पाता है। आपको अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड मर्चेंडाइजिंग करनी होगी, मतलब आपके बोर्ड्स, आपके बैनर्स, आपके लीफलेट, आपके कैटलॉग, आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव बुलेटिन, उससे रिलेटेड स्टैंडीज और ठीक तरह से आपके प्रोडक्ट के सैंपल क्या उस शॉप या उस शोरूम में सही जगह पर प्लेस हुए या नहीं। मतलब एक बात कही जाती है, अगर आप अपने प्रोडक्ट को आई कैचिंग एरिया पर प्लेस करते हैं तो उसकी सेल की पॉसिबिलिटी कई गुना ज़्यादा होती है। इसीलिए अपने एडवर्टीजमेंट ब्रोशर्स को, अपने कैटलॉग्स को, अपनी स्टैंडीज को, अपने डिस्प्ले सैंपल्स को ऐसी जगह पर प्लेस करें जहां कंज्यूमर की निगाह डायरेक्ट आपके प्रोडक्ट पर पड़े, ताकि आप आसानी से अपनी सेल को ग्रो कर पाएं और प्रोडक्ट की ठीक तरीके से marketing कर पाएं। And make record with administration. जब आप अपने कंज्यूमर के साथ मिलें तो उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड के रूप में आपके पास होनी चाहिए। लाइक ऑन ऑन एवरेज कितने समय बाद वो आपको ऑर्डर प्लेस करता है, ऑन ऑन एवरेज आपके उस एरिया में किस तरह के प्रोडक्ट रिक्वायर्ड रहते हैं, आपका कंज्यूमर कितना स्टॉक करता है और रेगुलर कब कब उसकी डिमांड जनरेट होती है। आपको एक एक्सपीरियंस के अनुसार ये पता लग जाता है कि मेरे जिस कंपनी के लिए, जिस प्रोडक्ट के लिए मैं marketing के लिए बाजार में उतरा हूँ, वहाँ पर जो ऑर्डर मुझे प्लेस करता है वो कितने समय बाद मुझे ऑर्डर प्लेस करता है, किस quantity में ऑर्डर प्लेस करता है, उसका पेमेंट शेड्यूल क्या होता है, उसका सही समय कब होता है कि जब हम उससे मिलकर आसानी से बात कर सकें। बहुत सारी कंपनीज के आउटलेट्स, शोरूम्स या शॉप्स मॉर्निंग में मिलने में कन्वीनियंट रहते हैं, लेकिन कुछ लोग आफ्टरनून में कन्वीनियंट होते हैं, लेकिन कुछ लोग इवनिंग में कन्वीनियंट होते हैं। ये डिपेंड करता है कि जिस प्रोडक्ट की आप marketing करने जा रहे हैं उसमें किस समय पर कंज्यूमर उस शॉप या शोरूम पर हिट करता है। उसके अलावा जो समय होता है जिसे हम ऑफ टाइम कहते हैं, उसी समय में आपको अपने क्लाइंट को हिट करना चाहिए। एंड एडमिनिस्ट्रेशन, जितना भी सारा का सारा प्रारूप रिकॉर्ड के रूप में आपने मेंटेन किया है वो सारा डिटेलिंग आपको अपने एडमिनिस्ट्रेशन को, अपने सीनियर्स को, अपनी कंपनी को नोट डाउन कराना चाहिए कि मेरे कंज्यूमर की ये डिमांड है, मेरे क्लाइंट ने इस इस तरह का ऑर्डर मुझे प्लेस किया है, इतने इतने समय बाद उसको ज़रूरत पड़ती है, और ये ये क्वेरीज और ये ये क्वेश्चंस और ये प्रॉब्लम्स मेरे कंज्यूमर की हैं। जब ये सारी चीज़ें आप अपनी कंपनी को नोट डाउन कराते हैं तो आप अपनी प्रोस्पेक्टिव सेल्स को बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास करते हैं और आप बहुत जल्दी एक बहुत बढ़िया marketing executive के रूप में उभर कर लोगों में सामने आते हैं। और अगर आप एक कंपनी है तो मेरा रिक्वेस्ट है कि अपने marketing executive को एक साथ ग्रुप में बिठाकर या व्हाट्सएप के माध्यम से उनके साथ इस video को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इसमें उन पॉइंट्स को कंसीडर किया हुआ है जिससे आप अपनी सेल को, अपने प्रोडक्ट की marketing को तेजी से हिट कर सकते हैं। marketing से रिलेटेड बहुत सारे ट्रेनिंग वीडियोस मेरे इस यूट्यूब चैनल पर दिए हुए हैं। अपने क्लाइंट को फॉलो अप कैसे करें, अपने क्लाइंट के साथ डील क्लोज कैसे करें, अपने क्लाइंट को फॉलो करते समय आप किस तरह से अपने फीचर्स बताने के अलावा उसकी रिक्वायरमेंट को समझकर अपने Business को ग्रो करें। कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताएं कि आपका जो प्रोडक्ट है वो किस तरह का प्रोडक्ट है और किस तरह के कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को मार्केट में खरीदते हैं, ताकि आने वाले समय में हम आपके प्रोडक्ट के एग्जाम्पल्स को लेकर एक marketing स्ट्रेटेजी का video डिजाइन करके आपके लिए तैयार कर सकें। फ्रेंड्स, mettas club का यूट्यूब चैनल एक ऐसा ट्रेनिंग चैनल है जहां पर हम इंडिया के टॉप लीडिंग कॉर्पोरेट्स के सीक्रेट्स को शेयर करते हैं। कोई भी सीक्रेट मिस ना हो, इसके लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
अब आप भी अपनी ज्वेलरीज की वैरायटीज को माई आभूषण ऐप पे डाल सकते हो और सीधा ग्राहकों से जुड़ सकते हो। अभी डाउनलोड करें ऐप my आभूषण।